Hi there everyone, Abhishek here back again with another interesting tutorial. और आज की वीडियो पर हम बात करेंगे millis function की, कि millis function का क्यों यूज करते हैं। सो बेसिकली आपने अभी तक delay function का यूज किया होगा। अब delay function के यूज करने के केस में जब हम multitasking करते हैं या फिर अदर अदर टास्क परफॉर्म करने के लिए हमने कोड लिखा, तो वहाँ पर बिल्कुल एग्जैक्ट टाइम पर टास्क परफॉर्म नहीं होते हैं, क्योंकि delay हमारा पूरे प्रोग्राम को हाल्ट कर देता है, इंटरप्ट आ जाता है delay में, जिसकी वजह से हमारा पूरा कोड एग्जीक्यूट होता है मगर एग्जैक्ट टाइम पर एग्जीक्यूट नहीं होता है। तो इस वजह से multitasking के लिए हम यूज करते हैं millis function का। अब millis function का यूज करके हम Arduino के अंदर multitasking कर सकते हैं। millis बेसिकली एक प्री डिफाइंड Arduino का फंक्शन है जो कि यूज किया जाता है टाइमिंग मैनेजमेंट टास्क के लिए। यहाँ पर एग्जैक्ट टाइम पर चीज़ें एग्जीक्यूट होती हैं। ये millis function हमारा टाइम को रिटर्न करता है, एग्जैक्ट टाइम को, जिसके थ्रू हम एग्जैक्ट टाइम पर चीज़ों को परफॉर्म कर सकते हैं। कैसे परफॉर्म करना है, multitasking कैसे करनी है, अब ये टाइम सेंसिटिव टास्क के लिए होता है। जब जहाँ पर भी आपको टाइम सेंसिटिव टास्क करने हैं कि आपको बिल्कुल एग्जैक्ट पाँच सेकंड के बाद ये टास्क परफॉर्म करना है, आपको दस सेकंड के बाद ये टास्क परफॉर्म करना है, तो हम millis function का यूज करते हैं। कैसे यूज करना है आइए समझते हैं। तो इसके लिए मैंने अपनी Arduino आईडी को ओपन कर रखा है। अब यहाँ पर सबसे पहले हमको कुछ वेरिएबल्स क्रिएट करने होंगे, तो उनको हम क्रिएट करके यहाँ पर देख लेते हैं। और यहाँ पर मैं एक एलईडी भी ब्लिंक करके आपको दिखाऊंगा, बिल्कुल एग्जैक्ट टाइमिंग पर वो एलईडी भी ब्लिंक होगी। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ कॉन्स्ट इंट, और एलईडी पिन नाम का मैं वेरिएबल लेता हूँ, जो कि एलईडी पिन हमारा एक प्लेस होल्डर है जो कि एक वैल्यू को होल्ड करेगा, जो वैल्यू हमारी थर्टीन, because LED जो बिल्ट इन एलईडी होती है वो पिन नंबर थर्टीन पर होती है Arduino पर, इस वजह से हमने ये लिया। इसके बाद हम वेरिएबल लेते हैं अनफाइंड लॉन्ग, और इस पर हम देते हैं प्रीवियस मिलीज। अब प्रीवियस मिलीज हम यहाँ पर कर देते हैं जीरो, ताकि ये हमारा बिल्कुल एग्जैक्ट टाइम पर जीरो से स्टार्ट हो। और जो हम इसमें इंटरवल देंगे, सपोज कीजिए कि हमने इंटरवल दिया वन थाउजेंड का, मतलब वन सेकंड का, तो ये जीरो से वन सेकंड तक, वन थाउजेंड तक के प्रोसेस को चलेगा मिली सेकंड पर, और वन सेकंड का आपको delay देगा। तो यहाँ पर अब इसके बाद हम दूसरा वेरिएबल क्रिएट करते हैं जिसको हम देते हैं कॉन्स्ट लॉन्ग इंटरवल, और यहाँ पर आप अब यहाँ पर हमने दे दिया वन थाउजेंड, वन सेकेंड का delay हमने यहाँ पर दिया। अब बेसिकली इसके बाद इंटरवल हमने दिया। एंड वाइड सेटअप के अंदर हमको करना क्या है कि हम यहाँ पर एलईडी का इनिशियलाइजेशन करेंगे, तो पिन मोड, और जो हमारी एलईडी है वो है पिन नंबर थर्टीन पर, तो एलईडी पिन कॉमा इसको हम इनिशियल सबसे पहले कर देते हैं आउटपुट, ये because ये आउटपुट डिवाइस है हमारी। एंड then हम यहाँ पर सीरियल डॉट बिगिन भी कर देते हैं। अगर हम आगे इस कोड पर सीरियल फंक्शन को यूज करते हैं तो सीरियल मॉनिटर का, तो हम सीरियल डॉट बिगिन कर देते हैं nine six double zero. And इसके बाद हम वाइड लूप के अंदर आ जाते हैं। वाइड लूप पर सबसे पहले हमको एक वेरिएबल क्रिएट करना होगा यहाँ पर भी, तो हम उस वेरिएबल को देते हैं अनसाइज्ड, और यहाँ पर लॉन्ग, और यहाँ पर हम देते हैं करंट, करंट मिलीज, और इसके बाद हम यहाँ पर कर देते हैं मिलीज। एंड then ये हमारा प्रोसेस होता है कि हमने करंट टाइम पर millis function को कॉल करवा दिया, फॉर that ये बिल्कुल एग्जैक्ट टाइम को कैलकुलेट करेगा millis function के थ्रू। एंड then अब हम यहाँ पर कंडीशन लगाते हैं if current millis, current millis minus यहाँ पर हम करेंगे प्रीवियस millis जो कि हमने यहाँ पर दिया था zero previous millis, and then हम यहाँ पर कर देंगे देन इक्वल टू इंटरवल। तो इंटरवल हमारा क्या था, वन थाउजेंड हमने दिया था। एंड then हमारा कोड यहाँ से स्टार्ट होगा। अब इसके अंदर हम कॉल करवाते हैं previous millis equal to current millis. तो अब हमारा ये जो कोड, इसके अंदर जो भी हम कोड लिखेंगे वो हमारा कोड वन थाउजेंड इंटरवल पर काम करेगा। मतलब कि वन थाउजेंड मतलब ये मिली सेकेंड पर लेता है, तो ये हमारा वन सेकेंड के बाद कोड एग्जीक्यूट होगा। तो अगर हम यहाँ पर किसी भी एलईडी को ऑन ऑफ करवाते हैं तो वो एलईडी हमारी वन सेकेंड के इंटरवल पर ऑन होगी, ऑफ होगी, ऑन होगी, ऑफ होगी, और ऐसे ही आप मल्टीपल टास्क करवा सकते हैं। सो अब हम यहाँ पर एलईडी कोड लिखते हैं if digital read कि अगर एलईडी पिन नंबर हमारे किस में है, एलईडी पिन थर्टीन पर इक्वल टू लो, तो अगर हमारी एलईडी लो है मतलब कि ऑफ है तो इसको हम ऑन करवा देंगे डिजिटल राइट, और इसके बाद हमने एलईडी पिन को, एलईडी पिन इसको हम कर देते हैं हाई, एलईडी पिन को हमने हाई कर दिया यहाँ पर। तो अगर हमारी एलईडी यहाँ पर डिजिटल रीड function का यूज कर रहे हैं कि अगर हमारी एलईडी लो है तो वो हमारा हाई हो जाएगा, और एल्स के केस पर हम कर देते हैं else digital write LED pin, और इसको हम कर देते हैं लो। तो अगर हमारी एलईडी लो होगी तो हाई हो जाएगी और इसके बाद फिर लो हो जाएगी। तो ये जो हमारी कंडीशन है वो एवरी वन सेकेंड पर, वन सेकेंड के इंटरवल पर चलती रहेगी और हमारी LED on off on off होती रहेगी। तो इस तरीके से भी आप एलईडी ऑन ऑफ का कोड लिख सकते हैं कुछ इस तरह से, और millis function को इस तरह से यूज करना है। अब multitasking भी हम देखते हैं कि कैसे करेंगे, पर सबसे पहले इस कोड को हम अपलोड करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले इस कोड को सेव करेंगे। तो हमने यहाँ पर कोड को लिख लिया है एंड then हमने टूल्स पर जा कर के बोर्ड और कॉम पोर्ट को चूज कर लिया है। तो मैंने, मैंने बोर्ड और कॉम पोर्ट को चूज करने के बाद कोड को सबसे पहले हम कंपाइल करेंगे, सो that अगर किसी भी तरह की कोई भी एरर आती है तो हम उसको पहले सॉल्व कर लेते हैं। तो हमारा कोड सक्सेसफुली कंपाइल हो चुका है। आप यहाँ पर देखेंगे कि जो यहाँ पर आपने millis लिखा है उस पर क्या स्पेलिंग है और यहाँ पर जो स्पेलिंग है वो आपको बिल्कुल करेक्ट लिखनी है, अदरवाइज आपके कंपाइलेशन पर एरर आएगी। और यहाँ पर होगा M I double L I S, ये millis function होता है यहाँ पर। तो इसको हमने लिखने के बाद कंपाइल किया, कंपाइलेशन हमारा सक्सेसफुल हो चुका है एंड then हम इसको अपलोड करते हैं। अपलोड करने के बाद आप देखेंगे कि वन सेकंड के इंटरवल पर आपकी एलईडी ऑन होगी, ऑफ होगी। यहाँ पर बिल्कुल एग्जैक्ट टाइम पर एलईडी ऑन ऑफ होगी, किसी भी तरह का कोई भी हाल्ट आपके प्रोग्राम पर नहीं होगा। फॉर that आप यहाँ पर multitasking कर सकते हैं। अब मैं अपने मोबाइल फ़ोन का कैमरा ऑन करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर बिल्कुल एग्जैक्ट टाइम पर एलईडी कैसे ऑन ऑफ हो रही है। सो, अब आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि हमारी एलईडी एवरी वन सेकेंड पर ऑन हो रही है, ऑफ हो रही है, हर एक सेकेंड पर। तो इस तरीके से आप multitasking कर सकते हैं। अभी हमने केवल एलईडी को ब्लिंक किया और अब एलईडी को ब्लिंक करने के साथ साथ हम multitasking भी करके देख लेते हैं। तो इसके लिए हमको करना क्या है, हम यहाँ पर हाँ सिंपल सी ये दोनों फंक्शन को कॉपी करेंगे एंड then हम यहाँ पर अगेन इनके वेरिएबल्स क्रिएट करेंगे। तो इसको आप कर सकते हैं प्रीवियस मिलीज अंडर स्कोर वन कर दीजिए और यहाँ पर इंटरवल अंडर स्कोर वन कर सकते हैं आप, या फिर आप दूसरा नाम भी दे सकते हैं। यहाँ पर हम कर देते हैं टू सेकेंड और इसके बाद अब अगेन आपको ये फंक्शन क्रिएट करना है, इसकी कंडीशन क्रिएट करनी है। तो इस कंडीशन को हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, इस कंडीशन को, और इसके बाद हमने ये कंडीशन बना ली। यहाँ पर हमने क्या किया, प्रीवियस मिलीज अंडर स्कोर वन और हमको यहाँ पर चेंज करना पड़ेगा इंटरवल अंडर स्कोर वन पर, क्योंकि हमने ये वेरिएबल सब क्रिएट किए हैं। और यहाँ पर अब हम कर देंगे प्रीवियस मिलीज अंडर स्कोर वन और करंट मिलीज हमारा सेम रहेगा। एंड then अब इसके अंदर हम multitasking कर सकते हैं, मतलब कि हमने यहाँ पर वन सेकेंड पर एलईडी को ब्लिंक करवा रहे हैं और दूसरे सेकंड पर हम कर देते हैं सीरियल डॉट प्रिंट, कुछ प्रिंट करके देख लेते हैं। तो हम यहाँ पर कर देते हैं हेलो वर्ल्ड और इसके बाद यहाँ पर भी हम प्रिंट करके देख लेते हैं, हम्म, यहाँ पर सीरियल डॉट प्रिंट और यहाँ पर कर देते हैं और टास्क वन, टास्क वन और टास्क टू हम प्रिंट करवा लेते हैं और यहाँ पर भी हम टास्क टू कर देते हैं, टास्क टू कर देते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर अपलोड करते हैं। हमने बॉड रेट चूज किया था नाइन सिक्स डबल जीरो, तो जब हम सीरियल मॉनिटर को ओपन करेंगे तो वहाँ पर बॉड रेट हमको nine six double zero choose करना है। तो ये हमारा कोड अपलोड हो रहा है और इसका प्रोसेस स्टार्ट हो गया अपलोडिंग का। हमारा कोड बिल्कुल एग्जैक्ट सही है, किसी भी तरह की कोई भी एरर नहीं है। हमारा कोड अपलोड हो चुका है, डन अपलोडिंग लिख करके आ चुका है। हम जाएंगे टूल्स पर, सीरियल मॉनिटर पर। सीरियल मॉनिटर पर जाने के बाद हमने nine six double zero baud rate choose किया है। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे task one, task two, task one, task two आ रहा है, बट यहाँ पर एक ही लाइन पर आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर सीरियल डॉट प्रिंटलन कर देंगे ताकि न्यू लाइन पर आए और यहाँ पर भी हम सीरियल डॉट प्रिंटलन कर देंगे एंड then हम अपलोड करेंगे। आप इसी तरीके से multitasking कर सकते हैं, आप कितने भी टास्क अलग-अलग इंटरवल पर करवा सकते हैं और इस तरीके से आप अपने Arduino बोर्ड को multitasking के लिए यूज कर सकते हैं। अगर आप डिले का यूज करते हैं तो वहाँ पर multitasking करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है और एग्जैक्ट टाइम पर चीज़ें नहीं होती। तो अब आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि task one, task one because वो वन सेकेंड पर हो रहा है तो इस वजह से वो दो बार हो जाता है और दो सेकेंड पर है तो टास्क टू हमारा एवरी टू सेकेंड पर हो रहा है। तो इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे कि हमारा जो टास्क है वो ब्लॉक नहीं हो रहा है, हमारा जो कोड है वो ब्लॉक नहीं हो रहा है। एवरी वन सेकेंड और टू सेकेंड पर जो टास्क परफॉर्म करना है वो टास्क हमारा परफॉर्म हो रहा है। तो इस तरीके से आप millis function का यूज कर सकते हैं Arduino के अंदर multitasking के लिए। तो अगर आपको इसी तरीके के ट्यूटोरियल्स अच्छे लगते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें सो that आने वाली कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो। मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल पर। Till then keep learning and keep exploring.